अस्सलामू वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज आप लोगों के लिए एक बड़ा ही इंट्रेस्टिंग वीडियो मुफ्ती सल्मान अजहरी साहब के उपर लेकर आया हूँ। मुफ्ती सल्मान अजहरी साहब की पकड किस बात को लेकर हुई है? आज उस पर ये वीडियो है। गुजरात की अदालत की एक वीडियो वाइरल हो रही है। जहां पर जो मुफ्ती सल्मान साहब के एड़ोकेट हैं, वह बहस कर रहे हैं, दम लगा रहे हैं कि मुफ्ती सल्मान अजहरी साहब को छोड़ दिया जाए। जज वो आपको बताने जा रहा हूँ। दोस्तो, मुफ्ती सल्मान अजहरी साहब के उपर S, T, S, C का एक मुकदमा भी दर्ज है, आपको ये मालूम भी होगा। क्योंकि इतने वीडियो आ रहे हैं, यकीनन आपको मालूम हो गया होगा कि उनके उपर S, T, S, C, Act के तहट मुकदमा दर्ज है। आप जानते हैं कि मुफ्ती सल्मान अजहरी साहब ने क्या कहा है, उनके वकील ने अदालत के अंदर क्या बातें रखी हैं। ücktureate की degree रखने वाले होते हैं Islamic में, यानि higher education के मालिक होते हैं वो मुफ्ती होते हैं। मुफ्ती का definition इस तरीके से अदालत में रखा जाता है उसके बाद मुफ्ती सल्मान अजहरी साहब के वकील कहते हैं कि मेरे मुवक्किल पर जो STSC Act लगा दिया गया है वह किसी की भावना को आहत नहीं करना चाहते थे बलकि उनका कहना था कि आज मुसल्मानों की जो स्थिती है वह दलितों से भी नीचे है अब इसी चीज़ पर मुफ्ती सल्मान अजहरी पकड़े गए है उनकी गिरफतारी की असल वजह जो है यही चीज़ है जज साहिबा का कहना है कि अगर मुफ्ती साहब PhD की डिग्री रखते है इसलामिक में और higher education उनके पास है तो उन्होंने तुलना कैसे कर दी कि आज मुसल्मान दलितों से नीचे है जबकि भारतिय सम्विधान सब को एक्ता देता है ना कोई अगड़ा है, ना कोई पिछड़ा है, ना कोई उपर है, ना कोई नीचे है भारतिय सम्विधान सब को एक मानता है, एक ताकत, एक अधिकार देता है तो उन्होंने यह बात कैसे कही अगर मुसल्मान को ही कही कि वह दलितों से भी नीचे है तो उन्होंने तुलना क्योंकि SATSC से इस पर मुफ्ती सल्मान अजहरी साहब के वकील ने कहा कि मुफ्ती साहब ने जो यह बात कही है वह अपने से नहीं कही है बल्कि संसद भवन के अंदर सच्चर कमेटी की रिपोर्ट जब रखी गई थी उस पर यह जिक्र किया गया था कि आज मुसल्मान की जो दैनिक स्थिती है वह दलितों से भी नीचे है यह बात वकील साहब ने कही और कहा कि मेरे मुवक्किल ने यह कहा है किसी को उपर नहीं कहा है बल्कि वह खुद अपने आपको नीचे कहा है कि हम लोगों की जो स्थिती है, वह नीचे है, इस पर फिर से जज साहिबा ने कहा, कि उन्होंने फिर comparison क्यों की, तुलना क्यों की, और यही बात मुफ्ती साहब के लिए फांस बन गई है, और जो मुफ्ती साहब को अभी तक बेल नहीं मिल रही है, इसकी सबसे बड़ी बात यही है, अब दोस्तो, इससे हम लोगों को भी सबक लेना चाहिए, कि हमको भी ऐसे तुलना नहीं करनी चाहिए, किसी को ऊपर, किसी को नीचे नहीं करना है, क्योंकि दोस्तो, हम कुछ भी बोलकर निकल जाते हैं, लेकिन जिस दिन आपकी पकड़ होगी, तो गर्दन फंस है कि जो सजा है process of justice जो है यही एक तरीके की सजा है कि आपको अपने आपको बेगुनाह करने के लिए एक जगह से दूसरी जगह भागते फिरना पड़ेगा तो यही आपको अपने आप में एक बहुत बड़ी सजा है और उस सजा को आज मुफ्ती सल्मान अजहरी साहब जेल रहे हैं हम उमीद करेंगे कि मुफ्ती सल्मान अजहरी साहब अदालत से पाक साफ होकर निकलें और जितने मुकदमात उन पर लगे हैं वह बेगुना होकर सामने आएंगे आप लोगों जज साहिबा ने ये भी कहा कि कोई अगर अकेले बात करता है तो वह अलग बात है, लिकिन आप अगर भीड के अंदर बोलते हैं, मोब के अंदर आप ये बोलते हो, भीड में ये बयान दे रहे हो और अपने आपकी तुलना कर रहे हो तो ये गलत है, क्योंकि भारतिय सब को equality का अधिकार देता है एक मानता है तो आप किसी की तुलना कैसे कर सकते हो यह अदालत में आया और जो मैंने गुजराती को अपनी भाशा में आप तक पहुंचाया इस पर आपकी क्या राय है कमेंट के जरीए हमें जरूर बताएं उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई हो तो दिल से लाइक करें अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और साथ लगे घंटे प आपको मिलती रहे, मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्ला हाफिज